आज मैं आपको बताऊंगी दुनिया के सबसे छोटे बंदर के बारे में। जी, आपने सही सुना, मैं बात कर रही हूँ पिग्मी मार्मोसेट के बारे में। पिग्मी मार्मोसेट दक्षिण अमेरिका के पश्चिम अमेज़न बेसिन में पाया जाने वाला एक बंदर है। यह बंदर एक उंगली से भी छोटा होता है। अगर इसकी वज़न की बात की जाए तो इसका वज़न 100 ग्राम जितना होता है, इसकी ऊंचाई 15 सेमी जितनी होती है और इसकी पूंछ 20 सेमी जितनी लंबी होती है। पंजे पहने होने के कारण यह आसानी से पेड़ों में चढ़ सकता है। यह बंदर अपना सर 180 डिग्री जितना घुमा लेता है, जिससे यह खुद पर हमला होने वाले जानवरों को आसानी से देख पाता है। मुश्किल से मिलने वाले इस बंदर को पालने के लिए लोग बड़ी कीमत भी चुकाते हैं। ये प्राणी काफ़ी गुस्सैल भी होते हैं। ऐसे कई किस्सों में जिसमें गुस्से में आकर इन्होंने अपने मालिक को भी काट लिया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में करीब सिर्फ 2500 मार्मोसेट ही रह गए हैं। यही तो एक कारण है कि इनका गलत तरीके से व्यापार भी किया जाता है। साल 2020 में एक खबर आई थी कि थाईलैंड से चेन्नई पहुंचे एक व्यक्ति के पास दो पिग्मी मार्मोसेट को जब्त भी किया गया। अगर इनके खाने की बात की जाए तो ये खाने में पेड़ से निकलने वाले गोंद को खाते हैं और इनको छोटे छिपकली या छोटे कीड़े मकोड़े भी खाना बहुत पसंद होता है। ये बात मैंने आपसे की पिग्मी मार्मोसेट के बारे में, जो कि दुनिया के सबसे छोटे बंदर हैं। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिए रितु जोशी के साथ और देखते रहिए IAAN TV. धन्यवाद।